देखकर काली घटा को ए भ्रमर मत हो निराश, बंद कलियाँ भी खिलेंगी रात हो जाने के बाद। नमस्कार, आप देख रहे हैं mahoba news बुंदेलखंड में विशेष बातचीत का दौर। मैं आपके साथ हिमांक और कैमरे के पीछे हैं आशीष। आज के विशेष बातचीत के दौर में हमारे साथ मौजूद हैं श्रमजीवी पत्रकार परिषद के उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष और MAHOBA ज़िले के press club के अध्यक्ष संजय मिश्रा जी। संजय मिश्रा जी से आज की विशेष बातचीत में हम बात करेंगे कि press club के जो 25 वर्ष पूर्ण होने वाले हैं उसको लेकर के किस तरीके की विघटनें आई, किस तरीके से उन्होंने प्रॉपर तरीके से संचालित किया इन बीते 25 सालों में। हमारे साथ मौजूद हैं संजय मिश्रा जी। बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आपका।
धन्यवाद आपका। और एकदम ठीक है।
कैसे हैं आप?
और आपने कहा कि press club के 25 साल, देखिए ये 3 जुलाई संतानवे को press club का गठन हुआ।
जी। जी।
उस समय जो पत्रकारिता की स्थितियाँ थीं, पत्रकारों के संघर्ष के लिए, पत्रकारों के सम्मान की लड़ाई के लिए, उनके स्वाभिमान की लड़ाई के लिए, सामाजिक सरोकार से जुड़ा हुआ चूँकि पत्रकारिता का पेशा है, तो इन सारे मुद्दों के लिए एक संगठन का गठन किया गया press club. और press club ने इन 25 वर्षों में अपने बहुत सारे उतार चढ़ावों को देखते हुए आज press club अपना रजत जयंती वर्ष मनाने जा रहा है। और इस पूरे वर्ष में हम लोग विभिन्न समारोहों का आयोजन करेंगे, बड़े समारोहों का आयोजन किया जाएगा। press club ने हमेशा पत्रकारों के संघर्ष, प्रशासनिक कार्यों में सहयोग, सामाजिक सरोकारों से जुड़े मुद्दों की लड़ाई लड़ी है।
आपने कहा कि सामाजिक सरोकार के लिए आप ये press club का ऑर्गेनाइजेशन संगठन बनाया गया था वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में। संजय जी, इन बीते 25 सालों में ऐसे बा, बहुत बार हुआ होगा जब उतार चढ़ाव आए होंगे, कहीं पर दिक्कतें आई होंगी, तो उन उतार चढ़ाव को लेकर के कैसे आपने पूरा कंट्रोल किया, प्रॉपर तरीके से संचालित कर पाए, क्योंकि 25 साल बहुत ज़्यादा होते हैं।
देखिए, ये हमारे लिए बहुत बड़े गौरव का विषय है कि मैं जिस संस्था को मुझे लीड करने का मौका मिला, हमारे पत्रकार साथियों ने ये मौका दिया। और उतार चढ़ाव की बात जहाँ तक आपने की, तो हिमांक जी, ये मैं आपसे कहूँगा कि उतार चढ़ाव एक जीवन का एक अपना अभिन्न अंग है। उतार चढ़ाव हर चीज़ में आता है, चाहे व्यक्ति का जीवन हो, चाहे सामाजिक सरोकार से जुड़े हुए मुद्दे हों या सामाजिक परिवर्तन हो। उतार चढ़ाव एक नैसर्गिक प्रक्रिया है, उतार चढ़ाव आते रहते हैं। और संगठन में भी हमारे उतार चढ़ाव आए, संगठन में भी हमारे उतार चढ़ाव आए, लेकिन हम एक, एक ध्येय बनाकर काम कर रहे थे, एक हम अच्छा उद्देश्य लेकर के काम कर रहे थे, तो हमको हमेशा बड़ा सहयोग मिला। हमारे पत्रकार साथियों ने हमेशा हमको बहुत सहयोग दिया और तक तभी हम ये लड़ाई लड़ पाए। आप जानते हैं संगठन है तो संगठन से ही हमारी हम मजबूत हैं और हमारे पत्रकार साथी ही मजबूत हैं। हमारी पहचान press club से है। press club तभी मजबूत है जब हमारा एक एक साथी मजबूत है और हम उसकी लड़ाई, हक की लड़ाई, उसके प्यार, उसके स्वाभिमान की लड़ाई, सामाजिक लड़ाई में हमने उसको आगे खड़ा किया है। तो उतार चढ़ाव की बात है जहाँ तक, तो उतार चढ़ाव आए और आज हम इस पायदान पर हैं कि हमने अपने बेहतर 25 वर्ष पूरे किए हैं।
बिल्कुल आप सही बात कह रहे हैं। एक महापुरुष ने भी कहा है कि it is very important to face a struggle in the life. If there is not a struggle in the life then you can't achieve any success in the life. मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत भी हूँ इस बात को। पच्चीस वर्ष पूर्ण पूर्ण होने वाले हैं, जैसे अभी आपने बताया, सिल्वर जुबली है ये, तो किस तरीके की सिल्वर जुबली को लेकर के तैयारियाँ आपने कर रखी हैं आपके संगठन ने?
देखिए हेमांग जी, 25 वर्ष पूर-, पूरे हो रहे हैं हमारे और हम लोगों ने अभी बीते दिनों में एक बैठक कर कार्यकारिणी के सम्मानित सदस्यों, पदाधिकारियों की बैठक कर ये तय किया कि इस वर्ष हम लोग भव्य समारोह के रूप में ये इसका रजत, रजत जयंती, जयंती वर्ष मनाएंगे। और 25 वर्ष पूर्ण होने पर मैं इस पूरे वर्ष बेहतर कार्यक्रमों का press club आयोजन करेगा। बड़े कार्यक्रम होंगे, यादगार कार्यक्रम होंगे और press club की भूमिका होगी वो समाज के कोने-कोने तक होगी, क्योंकि पत्रकारिता का पेशा जिम्मेदारी का पेशा है, बहुत अहम पेशा है और पत्रकारों के ऊपर लोगों को भरोसा है। पत्रकारिता के पेशे और हमारे पत्रकार साथियों ने, press club के साथियों ने जो भरोसा जताया, जिस जिम्मेदारी से अपने पेशे को निभाया, तो आज हमारा संस्थान भी एक शक्तिशाली संस्थान के रूप में है। हमारे संस्थान का सामाजिक हो, प्रशासनिक हो, हर जगह आज हमको अहमियत मिलती है, हमारे सदस्यों को अहमियत मिलती है। उसके पीछे रीज़न है कि हमारे एक एक सदस्य ने अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन, पत्रकारिता का निर्वहन बहुत सुचिता के साथ किया है।
अच्छी तरीके से। जी, आपने कहा कि प्रोग्राम्स होंगे इस साल पूरे पच्चीस साल होने पर, तो ऐसे कौन से प्रोग्राम्स होंगे, कौन से प्रोग्राम्स को आप ऑर्गेनाइज़ कराने का सोच रहे हैं? अभी कुछ आपने स्ट्रेटजी बनाई है क्या?
देखिए, अभी बीते दिनों जब हम लोगों ने इस पर मंथन किया कि इस ये यादगार वर्ष है हमारे लिए और इस वर्ष में तो बुंदेली, बुंदेलखंड को हम लोग बिलोंग करते हैं, तो पहले तो हमारा प्रयास ये होगा कि बुंदेली विधाओं से जितने भी हमारे लोक नृत्य हैं या सांस्कृतिक कार्यक्रम हैं, बुंदेली कार्यक्रम हैं जो भी, तो बुंदेली कार्यक्रम में जो हमारे साथी ऐसे हैं जिनको कोई स्टेज नहीं मिल पाया, जिनको कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाया, और हमारे ऐसे भी साथी हैं जो आज की डेट में राष्ट्रीय स्तर पर कार्यक्रम करते हैं, तो ऐसे कलाकारों को press club मंच उपलब्ध कराएगा, ऐसे कलाकारों को press club सामने लाएगा और उनके सम्मान में, उनके, उनका गौरव बढ़ाने के लिए हम लोग प्रयास करेंगे और ऐसे कार्यक्रमों का निरंतर आयोजन हम लोग करने जा रहे हैं।
संस्कृति है।
बड़े कार्यक्रम होंगे, बुंदेली, बुंदेली कार्यक्रमों के अलावा अन्य विधाओं के कार्यक्रम भी होंगे। बाहर देश, दे, देश के ख्यातिलब्ध पत्रकार, और हमारे social media, electronic media, print media से जुड़े हमारे जो बड़े हस्ताक्षर हैं वो इस कार्यक्रम में शामिल होंगे।
करेंगे। बिल्कुल ये बात सही है <clears throat> आपने कहा। एक आखिरी सवाल कि पत्रकारों के लिए क्या स्ट्रेटजी बना रहे हैं, क्योंकि बीते कुछ समय से देखने को ऐसा मिल रहा है कि जैसे अभी लखीमपुर में भी देखा गया, जहां पर पत्रकारों के साथ मंत्री ने बदसलूकी करी, तो इसके लिए आप क्या सोच रहे हैं कि कम से कम पत्रकारों के साथ इस तरीके की घटनाएं ना हो पाएँ?
देखिए, पत्रकारों का काम हर मुद्दे को बड़े बहुत प्रमुखता से उठाने का है और कार्रवाई करने का जो अधिकार क्षेत्र है वो प्रशासन का होता है, न्यायालय का होता है, पुलिस का होता है। तो ऐसी स्थितियों में देश में, प्रदेश में कहीं भी कोई घटना घटी, पीछे 25 सालों में हम लोगों ने उन मुद्दों को बहुत प्रमुखता से उठाया। आपने लखीमपुर की बात करी, देश के किसी भी कोने में कोई घटना पत्रकारों के साथ अगर कोई अपनी घटना घटी है तो हम लोगों ने समय समय पर उस पर मतलब आक्रोश जताया है, ज्ञापन दिए हैं, उसमें न्याय की मांग की है। तो press club ऐसे कार्यक्रम करता रहा है। उत्पीड़न की बात जहाँ तक है तो हर उत्पीड़न के खिलाफ press club खड़ा हुआ है, मजबूती से खड़ा हुआ है, बहुत ताकत से खड़ा हुआ है। हम अपने एक एक साथी को न्याय दिलाने का अधिकार रखते हैं और ऐसा कोई भी साथी नहीं हमारे पूरे देश में मीडिया का साथी जो कमज़ोर हो और जिसकी लड़ाई लड़ने में हम सक्षम ना हो।
तो ये थे हमारे साथ श्रमजीवी पत्रकार परिषद के प्रदेश अध्यक्ष संजय मिश्रा जी, जिन्होंने साफ कहा है कि पत्रकारों की लड़ाई के लिए उनका संगठन हमेशा खड़ा रहा है और हमेशा खड़ा रहेगा। और ये बात सही है कि जब देश की आज़ादी हुई थी तो दो ही ऐसे पेशे थे जो सबसे ज़्यादा समाज के लिए लड़े थे, एक तो वकालत और दूसरा पत्रकारों का। आपको इस चीज़ की जानकारी भी होगी कि हर स्वतंत्रता संग्राम सेनानी किसी ना किसी पत्रिका से जुड़ा हुआ था, तभी आज हम एक स्वराज हमको मिल पाया और हम आज़ाद देश में रह पा रहे हैं। फिलहाल आज के हमारे शो में इतना ही। अब हमारी और आपकी मुलाकात फिर से होगी जब हम आपको और भी इसी तरीके से कुछ खास मेहमानों से विशेष बातचीत करेंगे। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और जुड़े रहें mahoba news बुंदेलखंड के साथ।